क्वेश्चन हमारा है find the zeros of the polynomial f u equal to four u square plus eight u and verify the relationship between the zeros and the its coefficient. Okay, तो यहाँ सबसे पहले हम इसका जो है फैक्टराइज करेंगे। ओके, तो एफ यू जैसा कि हमें गिवन दिया हुआ है four u square plus eight u है। ओके, अब जो है इसे जब हम फैक्टराइज करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा एफ यू इक्वल टू, यहाँ से फोर यू हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा यू प्लस टू। ओके, तो जो हमारा फैक्टराइज है तो ये दो टर्म हमारा आ गया। ओके, अब यहाँ पे जो है हमारा जीरो क्या होगा, four u equal to zero और यू प्लस टू हमारा जीरो होगा। तो यहाँ से हम यू का वैल्यू पता कर लेंगे, एक बार जीरो से अगर फोर डिवाइड होगा तो जीरो ही होगा और यहाँ पे यू का वैल्यू माइनस टू होगा। ओके, अब चलिए अब अल्फ़ा हम ले लेते हैं यहाँ पे जीरो और जो हमारा है बीटा उसको हम ले लेते हैं यहाँ पे माइनस टू। अब जो रिलेशनशिप होता है वो रिलेशनशिप कुछ नहीं है, रिलेशनशिप हमारा कहता है जब हम अल्फ़ा प्लस बीटा करते हैं तो जो हमारा जो आता है रिजल्ट वो होता है coefficient of x by coefficient of x square minus coefficient of x by coefficient of x square. Okay, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इक्वल टू, अब माइनस का साइन हम बाद में लगाएंगे, जो पहले हमारा यहाँ पे बी टर्म क्या है, जो हमारा बी टर्म होगा यहाँ पे, तो बी टर्म यहाँ पे नहीं, हमारा अल्फ़ा का वैल्यू हमें यहाँ पे जीरो दिया हुआ है। ओके, जीरो प्लस बीटा का वैल्यू हमें दिया हुआ है यहाँ पे क्या, minus two. Okay, minus two दिया है तो ये हमारा हो जाएगा माइनस टू, जो कि हमारा अब यहाँ से मिलेगा जो बी जो हमारा यू जो टर्म है यहाँ पे, तो माइनस टू और यहाँ पे बार जो यहाँ पे हम ये हमें लगाना था साइन, तो ये हमारा हो जाएगा यहाँ पे इक्वल टू टू। अब ये देखिए हमारा क्या है, यहाँ पे टू हमारा पॉजिटिव था और ये वन था, तो ये हमारा टू हो जाएगा, क्योंकि अगर एट को हम टू से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर टू होगा। और यहाँ पे यू स्क्वायर, यहाँ पे एक्स स्क्वायर की जगह एक्स की जगह पे यू भी डाल सकते हैं, तो यू स्क्वायर यहाँ पे हमारा फोर है तो फोर और यहाँ पे यू हमारा एट है। ओके, इसको डिवाइड करेंगे तो टू आ जाएगा। और जो सेकेंड जो है हमारा वो अल्फ़ा इंटू बीटा है, तो ये हमारा जो आएगा ये होता है हमारा constant term, constant term by होता है coefficient of x square, coefficient of x square X square. तो अल्फ़ा हमारा यहाँ पे है जीरो, बीटा हमारा यहाँ पे है माइनस टू, तो इसको जब हम करेंगे तो हमारा जीरो वैल्यू आ जाएगा। और ये जो हमारा constant term इसमें था, इसमें constant term तो इस जो हमारा polynomial था उसमें जीरो ही था, और जो हमारा coefficient of u square जो कि फोर था, वैल्यू तो जीरो आएगा, तो मतलब ये और ये टर्म है, तो यही हमारा रिलेशनशिप होगा। ओके, यहाँ पे आप जीरो को अल्फा और बीटा कंसीडर कर सकते हैं, फिर इसका coefficient of x by coefficient of x square and constant term by constant term of x square. Thank you.